Hello everyone, welcome to our channel Thind dental clinic Jamalpur Ludhiana. मैं हूँ चीकू और आज मैं आप सबको बताऊंगी दांत घिसने की समस्या के बारे में। आज हम डिस्कस करेंगे कि दांत घिसने के क्या-क्या कारण होते हैं, उनसे आपको क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ सकती है और आपको उसका क्या ट्रीटमेंट ऑप्शन मिल सकता है।
दांत घिसने के मेन तीन कारण होते हैं, Erosion, Attrition और Abrasion. अब हम इनके बारे में डिटेल में जानते हैं। First, erosion. Erosion जो दांतों का होता है वो मेनली एसिड की वजह से होता है। या तो हम बाहर से एसिड इनटेक ले रहे हैं या हमारे अंदर से ही हमारे एसिडिटी की प्रॉब्लम है, बार बार वो हमारा एसिड मुंह में आ रहा है।
इन दोनों केसेस में जब एसिड हमारे दांतों के कंटेक्ट में आता है तो हमारे दांतों की जो आउटर लेयर होती है वो वियर ऑफ होनी शुरू हो जाती है और हमारे दांत धीरे-धीरे घिसने शुरू हो जाते हैं। तो आपको इसके प्रिवेंशन के लिए अपने डाइट पे कंट्रोल करना होगा और अगर आपके डाइजेस्टिव सिस्टम में प्रॉब्लम है तो आपको अपने गैस्ट्रो स्पेशलिस्ट के पास जाके उसका ट्रीटमेंट करवाना होगा। सेकंड प्रॉब्लम आती है Attrition. Attrition मेनली दांतों को आपस में घिसाने की वजह से होता है। कईयों को रात में दांतों को आपस में घिसाने की आदत होती है, कट-कट की आवाज़ भी आती है, तो ऊपर वाली जो दांतों की लेयर होती है वो घिस जाती है। हमारे Thind dental clinic Jamalpur Ludhiana में ऐसे पेशेंट्स को हम नाइट गार्ड, अगर आप रात को सोते समय नाइट गार्ड पहनकर सोएंगे तो आपके दांतों में आपस में कंटेक्ट नहीं बनेगा, जिससे वो Abrasion.
अब थर्ड रीज़न हो सकता है
Abrasion में क्या होता है, हमारे गलत ढंग से ब्रश करने की वजह से जो हमारे दांत होते हैं वो घिसने लग जाते हैं। मोस्टली पेशेंट्स को लगता है अगर वो ज़ोर से ब्रश करेंगे या ज़्यादा समय के लिए ब्रश करेंगे तो उनके दांत ज़्यादा सफ़ेद होंगे, बट ऐसा नहीं होता। ज़्यादा ज़ोर से ब्रश करने से या हार्ड ब्रशिंग करने से उनके खुद के दांत घिस जाते हैं। So we have to avoid hard brushing. इन तीनों में से कोई भी रीज़न हो दांत घिसने का, सबसे पहले तो पेशेंट को सेंसिटिविटी होनी स्टार्ट होती है, मतलब कि कोई ठंडा गर्म लगना स्टार्ट हो जाता है। विद टाइम आपको पेन इंक्रीज भी हो सकती है और फाइनली आपके वो दांतों में इतने घिस जाते हैं कि कई बार दांत टूट भी जाते हैं। Now comes to treatment plan. हमारे Thind dental clinic Jamalpur Ludhiana में आपको क्या प्रॉब्लम आ रही है उसके अकॉर्डिंग ट्रीटमेंट प्रिस्क्राइब किया जाता है। अगर आपको माइनर से सेंसिटिविटी है तो हम आपको सेंसिटिविटी पेस्ट प्रिस्क्राइब करते हैं और अगर आपके वहाँ पर कैविटीज़ क्रिएट हो गई हैं तो वहाँ पर फिलिंग की जाती है ताकि वो क्लोज़ हो जाए। और अगर आपकी वहाँ पे डीप कैविटीज़ क्रिएट हो गई है, आपकी जो नसें हैं वो भी विजिबल होनी स्टार्ट हो गई है, तो उन केसेस में हमें Root Canal ट्रीटमेंट करना पड़ता है और उसके बाद दांतों को अच्छी सपोर्ट देने के लिए उसके बाद ऊपर कैप लगाना पड़ सकता है। अगर आपके दांत घिस गए हैं या दांतों के रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो आप हमारे Thind dental clinic Jamalpur Ludhiana की हेल्पलाइन नंबर nine two five six eight nine two five six eight पे कंटेक्ट करें। Thind dental clinic Jamalpur Ludhiana.